हेलो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं milkha Singh, जिसे हम फ्लाइंग सिख भी कहते हैं। ये एक भारतीय धावक थे जिन्होंने रोम के 1960 ग्रीष्मकालीन ओलंपिक, टोक्यो के 1964 ग्रीष्म ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। उन्हें फ्लाइंग सिख उपनाम दिया गया था। वे भारत के सर्वकालिक सर्वश्रेष्ठ एथलीट्स में से एक थे। Milkha Singh का जन्म 20 नवंबर उन्नीस सौ उनतीस को गोविंदपुर, जो अब पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में पड़ता है, में एक सिख परिवार में हुआ था। भारत के विभाजन के बाद की अफरा तफरी में milkha Singh ने अपने माँ बाप को खो दिया। अंततः वे शरणार्थी बनके ट्रेन से पाकिस्तान से भारत आए। ऐसे भयानक बचपन के बाद उन्होंने अपने जीवन में कुछ कर गुजरने की ठानी। Milkha Singh सेना में भर्ती होने की कोशिश करते रहे और अंततः वर्ष उन्नीस सौ बावन में वह सेना की विद्युत मैकेनिकल इंजीनियर शाखा में शामिल होने में सफल हो गए। एक बार सशस्त्र बल के उनके कोच हवीलदार गुरुदेव सिंह ने उन्हें दौड़ के लिए प्रेरित कर दिया। तब से वह अपना अभ्यास कड़ी मेहनत के साथ करने लगे। वह वर्ष 1956 में पटियाला में हुए राष्ट्रीय खेलों के समय से सुर्खियों में आए। एक होनहार धावक के तौर पर ख्याति प्राप्त करने के बाद उन्होंने 100 मीटर और 400 मीटर की दौड़ें सफलतापूर्वक की और इस प्रकार भारत के अब तक के सफलतम धावक बने। कुछ समय के लिए वे 400 मीटर के विश्व कीर्तिमान धारक भी रहे। कार्डिफ वेल्स संयुक्त राज्य में उन्नीस सौ अट्ठावन के कॉमनवेल्थ खेलों में स्वर्ण जीतने के बाद सिख होने की वजह से लंबे बालों के साथ पदक स्वीकार करने पर पूरा खेल विश्व उन्हें जानने लगा। इसी समय उन्हें पाकिस्तान में दौड़ने का न्योता मिला, लेकिन बचपन की घटनाओं की वजह से वे वहां जाने से हिचक रहे थे। लेकिन न चाहते हुए राजनीतिक उथल पुथल के डर से उन्हें जाने को कहा गया। उन्होंने दौड़ने का न्योता स्वीकार कर लिया। दौड़ में Milkha Singh ने सरलता से अपने प्रतिद्वंदियों को ध्वस्त कर दिया और आसानी से जीत गए। अधिकांशतः मुस्लिम दर्शक इतने प्रभावित हुए कि पूरी तरह बुरकानशीन और औरतों ने भी इस महान धावक को गुजरते देखने के लिए अपने नकाब उतार लिए थे। तभी से उन्हें फ्लाइंग सिख की उपाधि मिली। सेनाभर्ती के बाद Milkha Singh खेल निर्देशक पंजाब के पद पर थे। Milkha Singh ने बाद में खेल से संन्यास ले लिया और भारत सरकार के साथ खेलकूद के प्रोत्साहन के लिए काम करना शुरू किया। वे चंडीगढ़ में रहते थे। जाने माने फिल्म निर्माता, निर्देशक और लेखक राकेश ओम प्रकाश मेहरा ने वर्ष 2013 में इन पर भाग milkha भाग नामक फिल्म बनाई। ये फिल्म बहुत चर्चित रही। फ्लाइंग सिख के नाम से चर्चित Milkha Singh देश में होने वाले विभिन्न तरह के खेल आयोजनों में शिरकत करते रहते थे। हैदराबाद में 30 नवंबर 2014 को हुए 10 किलोमीटर के जियो मैराथन 2014 को उन्होंने झंडा दिखाकर रवाना किया। Milkha Singh ने 18 जून 2021 को चंडीगढ़ के पीजीआईएमआर अस्पताल में अंतिम सांस ली। वे कोविड 19 से ग्रस्त थे। चार पाँच दिन पूर्व उनकी पत्नी का देहांत भी कोविड से ही हुआ था। उनके पुत्र जीव Milkha Singh गोल्फ के खिलाड़ी हैं। Milkha Singh ने अपने करियर में कई खेल पुरस्कार अपने नाम किए। उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठावन के एशियाई खेलों में 200 मीटर व 400 मीटर में स्वर्ण पदक जीते। इन्होंने उन्नीस सौ अट्ठावन के राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीता। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन के एशियाई खेलों की 400 मीटर रेस में प्रथम स्थान हासिल किया।
वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन के एशियाई खेलों की 200 मीटर रेस में भी इन्होंने प्रथम स्थान हासिल किया। वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार मिला। वर्ष उन्नीस सौ बासठ के एशियाई खेलों की 400 मीटर दौड़ में इन्हें प्रथम स्थान मिला। वर्ष उन्नीस सौ बासठ के एशियाई खेलों की चार इंटू चार सौ मीटर रिले रेस में भी इन्हें प्रथम स्थान मिला। वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ के कलकत्ता राष्ट्रीय खेलों की 400 मीटर रेस में इन्हें द्वितीय स्थान हासिल हुआ। तो दोस्तों, आपको milkha Singh की एक जीवनी कैसी लगी हमें चैट सेक्शन में जरूर बताएं।